जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, करंट अफेयर्स की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं पद्म पुरस्कार। जी दोस्तों, अगर बात करें सबसे बड़े नागरिक सम्मान की जो भारत में प्रदान किए जाते हैं, तो सबसे बड़ा नागरिक सम्मान जो है दोस्तों वो है भारत रत्न। जी दोस्तों, भारत रत्न और उसके बाद पद्म पुरस्कार आते हैं। लेकिन इस बार जो है दोस्तों 2022 में भारत रत्न इन्हीं को भी यह जो पुरस्कार है वो नहीं दिया गया है। तो हम लोग अभी देखने वाले हैं पद्म पुरस्कार। जिसको पद्म पुरस्कार में Padma Vibhushan, Padma Bhushan और पद्मश्री आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, पद्म पुरस्कार 2022 मैं यहाँ पे पीडीएफ बनाया हूँ और आप लोग को यह पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे सेंड कर दूंगा दोस्तों। अगर आप लोगों ने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। तो चलिए देखते हैं। पहली बार अगर बात करें दोस्तों पद्म पुरस्कार कब दिया गया था, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में सबसे पहले पद्म पुरस्कार दिए गए थे। अगर 2022 की बात करें दोस्तों तो 2022 में टोटल 128 व्यक्तियों को, 128 लोगों को जो है वो पद्म पुरस्कार दिए गए हैं या पद्म पुरस्कार की घोषणा की गई है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को मैंने ऐड किया। जैसे अगर बात करें दोस्तों Padma Vibhushan कितने लोगों को दिया गया है, तो चार लोगों को दिया गया है। अगर Padma Bhushan की बात करें तो वो सत्रह लोगों को दिया गया है। और अगर पद्मश्री की बात करें दोस्तों तो 107 व्यक्तियों को पद्मश्री दिया गया है। तो आगे अगर हम लोग देखें दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं टोटल अगर महिलाओं की बात करें तो टोटल चौंतीस महिलाओं को जो है वो दोस्तों पद्म पुरस्कार दिए गए हैं, जिसमें दस विदेशी और यहाँ पे एनआरआई भी कुछ शामिल हैं तथा तेरह व्यक्तियों को जो है वो मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है। अब आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों Padma Vibhushan, जिसको Padma Vibhushan जैसा कि आप लोग पता है दोस्तों, भारत रत्न के बाद ये दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है दोस्तों।
तो Padma Vibhushan सम्मान की अगर बात करें दोस्तों तो यह जो सम्मान है वो टोटल चार लोगों को दिया गया है। यहाँ टाइपिंग मिस्टेक से फोर्टीन हो गया है, चौदह लोग हो गए दोस्तों, लेकिन ये सिर्फ चार लोग हैं। मैं जो पीडीएफ सेंड करूँगा उसमें मैं इसे करेक्ट कर दूंगा, करेक्ट करने के बाद ही सेंड करूँगा।
तो आप देख सकते हैं सबसे पहले अगर बात करें तो वो है प्रभा अत्रे, जिसको प्रभा अत्रे जी को दिया गया है, जो किस फील्ड से संबंधित है, तो कला से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और आगे अगर हम लोग देखें दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नेक्स्ट जो है वो है राधे श्याम खेमका जी, जिनको मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है। और वो किस फील्ड से संबंधित थे, किस क्षेत्र से संबंधित थे, तो साहित्य एवं शिक्षा विभाग से संबंधित थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों जनरल बिपिन रावत। आप लोग पता है दोस्तों देश के पहले सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत। एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई, जो बहुत दुखद थी दोस्तों। तो इनको मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है। और इनका क्षेत्र क्या था, तो सिविल सेवा, जिसको सिविल सेवा इनका क्षेत्र था।
आगे देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कल्याण सिंह, इनको भी मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है और ये किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो सार्वजनिक मामले से, सार्वजनिक मामले के क्षेत्र से संबंधित थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों Padma Bhushan, जिसको Padma Bhushan 2022, तो किनको किनको Padma Bhushan पुरस्कार दिया गया है? टोटल अगर व्यक्तियों की बात करें, चाहे उसमें महिला या पुरुष जो भी शामिल है दोस्तों, तो वो सत्रह लोगों को दिया गया है। जी दोस्तों, सत्रह लोगों को जो है वो Padma Bhushan पुरस्कार 2022 दिया गया है। कौन कौन है वो, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं दोस्तों, पहला जो है वो है गुलाम नबी आज़ाद, जिसको इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया है? तो पब्लिक अफेयर्स के लिए दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट की अगर बात करें दोस्तों तो नेक्स्ट है विक्टर बनर्जी, इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया है? तो कला क्षेत्र के लिए इनको Padma Bhushan पुरस्कार दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट की अगर बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पे गुरमीत बावा, इनको मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है जो कला क्षेत्र से संबंधित है। दोस्तों अगर बात करें तो पद्म पुरस्कार से संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है किसी भी एग्जाम्स में, जिसको वनडे एग्जाम्स में पूछा जाता है पद्म पुरस्कार से संबंधित। अगर आप लोग इस पूरे वीडियो को अच्छे से एक बार देख लेते हो और जो मैं पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा दोस्तों टेलीग्राम चैनल पे, उसे अगर आप लोग एक बार रीडिंग कर लेते हो तो आप लोगों का जो पद्म पुरस्कार का जो क्षेत्र है वो पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा अच्छे से। तो आप लोग इसे पूरा वीडियो को देखें, कहीं स्किप ना करें। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है बुद्धदेव भट्टाचार्य, जिसको नेक्स्ट है बुद्धदेव भट्टाचार्य जो सार्वजनिक मामले से संबंधित हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है नटराजन चंद्रशेखर, जिसको नटराजन चंद्रशेखर जी को भी दिया गया है और ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो व्यापार और उद्योग से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कृष्ण एला और सुचित्रा एला, इनको सम्मिलित रूप से दिया गया है और किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये व्यापार और उद्योग क्षेत्र से संबंधित हैं। नेक्स्ट है दोस्तों मधुर जाफरी, और इनको भी किसी अन्य क्षेत्र में Padma Bhushan पुरस्कार 2022 दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों देवेंद्र झाझरिया, इनको खेल के लिए जो है वो Padma Bhushan पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों राशिद खान, जिसको राशिद खान, इनको कला क्षेत्र के लिए यह सम्मान दिया गया है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों राजीव महर्षि, इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिविल सेवा, जिसको सिविल सेवा क्षेत्र में राजीव महर्षि जी को Padma Bhushan पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट दोस्तों सत्य नडेला, जिसको आप लोगों को पता होगा सत्यनारायण नडेला, इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे व्यापार और उद्योग, जिसको व्यापार और उद्योग के लिए दिया गया सत्यनारायण नडेला जी को। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है दोस्तों सुंदर राजन पिचाई, जिसको सुंदर राजन पिचाई इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया है? तो आप देख सकते हो व्यापार और उद्योग क्षेत्र के लिए सुंदर राजन पिचाई को पद्म भूषण पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों साइरस पूनावाला, इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया? तो आप लोग देख सकते हो व्यापार और उद्योग, जिसको व्यापार और उद्योग के लिए साइरस पूनावाला को पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है संजय राजाराम, जिसको संजय राजाराम इनको मरणोपरांत पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया और ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो आप लोग देख सकते हो विज्ञान और इंजीनियरिंग, जिसको विज्ञान और इंजीनियरिंग क्षेत्र से संबंधित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों सुश्री प्रतिभा राय। यहाँ मिस्टेक से और टाइप हो गया दोस्तों, ये कुछ नहीं है, इसे मैं यहाँ पे कट कर देता हूँ। तो नेक्स्ट जो है दोस्तों वो सुश्री प्रतिभा राय है और इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे साहित्य और शिक्षा, जिसको साहित्य और शिक्षा के लिए इनको दिया गया पद्म भूषण पुरस्कार 2022। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है स्वामी सच्चिदानंद, जिसको नेक्स्ट है स्वामी सच्चिदानंद जी, इनको किस क्षेत्र के लिए दिया गया है? तो विज्ञान और इंजीनियरिंग, जिसको विज्ञान और इंजीनियरिंग के लिए पद्म भूषण पुरस्कार 2022 दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों और यह है वशिष्ठ त्रिपाठी, जिसको वशिष्ठ त्रिपाठी जी को भी पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और ये किस क्षेत्र से संबंधित है? तो आप लोग देख सकते हो साहित्य एवं शिक्षा विभाग से। दोस्तों जैसा कि आप लोग पता है कि पद्मश्री पुरस्कार जो है वो कुल 107 व्यक्तियों को दिया गया है। तो यहाँ पे टोटल मैं यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया हूँ, जो मुख्य मुख्य व्यक्ति हैं जिनकी जिनके बारे में पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है दोस्तों, केवल मैं उन लोगों को ऐड किया हूँ, तो वो मैं आप लोगों को भी बता देता हूँ। और बाकी अगर 107 व्यक्तियों का नाम आप लोगों को चाहिए सभी का, तो वो मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा टेलीग्राम पे। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा इंक्लूड कर दिया हूँ कि 2022 में जो है दोस्तों टोटल पद्म पुरस्कार जो है वो 107 व्यक्तियों को दिया गया है। तो चलिए हम लोग देखते हैं वो मुख्य व्यक्ति कौन है जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो आप देख सकते हो दोस्तों, तो वो है दोस्तों प्रोफेसर नजमा अख्तर जो दिल्ली से हैं। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों सुमित अंतिल जो हरियाणा प्रदेश से हैं दोस्तों। और आगे अगर बढ़े तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं प्रमोद भगत जी जो उड़ीसा से संबंधित हैं। उसके बाद है दोस्तों आचार्य चंदनानी जी जो बिहार से हैं। नीरज चोपड़ा हरियाणा से दोस्तों, इनको भी पद्म श्री पुरस्कार दिया गया है। आप लोग को पता होगा कौन है नीरज चोपड़ा। और आगे अगर बढ़े तो आप देख सकते हैं यहाँ पे शैबाल गुप्ता जी, इनको मरणोपरांत ये पुरस्कार दिया गया है और ये कहाँ से हैं? तो बिहार से हैं। उसके बाद वंदना कटारिया, आप लोग बताना दोस्तों वंदना कटारिया कौन है और ये उत्तराखंड से संबंधित है, इनको भी पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों अवनी लेखरा, ये राजस्थान से हैं और इनको भी पद्मश्री दिया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों सोनू निगम जो महाराष्ट्र से हैं और इनको भी दिया गया यह सम्मान। सोनू निगम आप लोग पता है दोस्तों कौन है सोनू निगम।
और आगे अगर बढ़े तो हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्वामी शिवानंद जो यूपी से संबंधित है दोस्तों, और इनको भी पद्मश्री दिया गया है। ये मुख्य व्यक्ति थे दोस्तों जो जिनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है, और इनके नाम को पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है, इस वजह से मैं इन सबको ऐड कर दिया हूँ। बाकी टोटल अगर बात करें पद्मश्री सम्मान कितने व्यक्तियों को दिया गया है तो मैं पहले बता चुका हूँ, टोटल 107 व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया इस वर्ष यानी 2022 में। ओके दोस्तों, तो अभी के लिए बस इतना ही। I hope यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहा होगा। आगे के लिए हमारे साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।